Hello everyone, welcome to education maker. तो यूजीसी की तरफ से एक नया अपडेट सामने निकल के आ रहा है कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के रिगार्डिंग, यानी कि इंडिया में जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी हो, AMU हो, DU हो, जामिया हो, BHU हो, या जो भी 54 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, उन सभी में एडमिशन के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा, जिसका कंडक्टिंग बॉडी एनटीए होगा। एनटीए के द्वारा ही ये एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ऐसा भी सामने निकल के आ रहा है। ये अभी फाइनल नहीं हुआ, तो इस बात को आप ध्यान में रखें। तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा, अभी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन होता है एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होता है, तो जो कंडक्टिंग बॉडी है JNU का एंट्रेंस एग्जाम का वो है एनटीए। एनटीए के द्वारा एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है JNU का, और उसी के बेसिस पे जो कैंडिडेट्स को मार्क्स आता है एंट्रेंस एग्जाम में, उसी के बेसिस पे JNU में एडमिशन होता है। उसी तरीके से देखा जाए तो AMU में भी जो एडमिशन होता है तो एंट्रेंस एग्जाम में जो मार्क्स आता है उसी के बेसिस पे होता है। AMU कंडक्टिंग बॉडी खुद है, amu entrance exam खुद कंडक्ट करवाता है, जैसा कि आप सभी को ये बात पता होगा। उसी तरीके से दिल्ली यूनिवर्सिटी में देखा जाए तो कुछ कोर्सेज का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाता है दिल्ली यूनिवर्सिटी, साथ ही कुछ कोर्सेज में एडमिशन जो होता है वो मेरिट बेस पे भी होता है। ऐसे में अगर देखा जाए तो जो कैंडिडेट्स का 60% मार्क्स होता है ट्वेल्थ में, तो वो एडमिशन इसमें दिल्ली यूनिवर्सिटी में नहीं ले पाते हैं, because Delhi university का कट ऑफ काफ़ी हाई होता है, 90%, 92% के आसपास, 98% के आसपास कट ऑफ जाता है। ठीक है, साथ ही जामिया मिल्लिया इस्लामिया का भी एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू ही एडमिशन होता है जामिया मिल्लिया इस्लामिया में, जैसे कि आप लोगों को ये पता होगा। और कुछ कोर्सेज में एडमिशन मेरिट बेस पे भी होता है, तो इन सभी के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट देना होगा। BHU में भी एडमिशन एंट्रेंस टेस्ट के ही बेसिस पे होता है, जैसे कि आप लोगों को पता होगा। तो इन सभी का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा, एक ऐसा न्यूज़ सामने निकल के आ रहा है। अभी ये कंफर्म न्यूज़ बिल्कुल भी नहीं है। हम लोग अब यहाँ पे आगे बात करें तो यहाँ पे बताया गया कि एप्टीट्यूड टेस्ट जो है वो सभी के लिए होगा। Common entrance test for central universities from 2021 से 2022 का जो सेशन होगा, इसमें कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है इंडिया में। यहाँ पे देखें तो सेव-, से-, सात मेंबर का committee for central universities for common entrance exam setup by UGC. तो यूजीसी के द्वारा सात मेंबर का एक कमेटी बनाया गया सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन के लिए, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के लिए। एडमिशन जो होगा 2021 से 2022 के सेशन में यूजी प्रोग्राम में इन सेंट्रल यूनिवर्सिटी टेस्ट के बेस्ड पे होगा, यानी कि मेरिट बेस का जो सिस्टम है वो खत्म होने के पूरे पूरे चांसेस हैं अगर ये लागू हो जाता है तब। जो एंट्रेंस एग्जाम होगा वो सीबीटी मोड होगा, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। आपको कंप्यूटर पे एग्जाम देना होगा जो कि एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। फॉर्मेट क्या होगा एंट्रेंस एग्जाम का देखो, देखा जाए तो यहाँ पे बताया गया कि एप्टीट्यूड और सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा। एप्टीट्यूड में अगर देखा जाए तो वर्बल, क्वांटिटेटिव, लॉजिकल रीजनिंग भी आएगा, जो कि सभी को देना होगा। Aptitude test is mandatory for all aspirants. ये जो एप्टीट्यूड टेस्ट है ये मैंडेटरी होगा सभी स्टूडेंट्स के लिए, सभी एस्पिरेंट्स के लिए जो भी इस सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस एग्जाम में बैठेंगे अगर ये नियम आ जाता है तो, तो एस्पिरेंट्स अगर देखा जाए तो वो खुद से चूज़ कर सकते हैं सब्जेक्ट का अपने चॉइस के अकॉर्डिंग। ऐसा ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये टाइम्स ऑफ इंडिया से लिया गया है। तो आप चाहें तो गूगल करके टाइम्स ऑफ इंडिया का न्यूज़ जा करके डिटेल में पढ़ सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है और ये होगा या नहीं होगा, सब कुछ आप उसमें जा करके डिटेल में देख सकते हैं। तो जैसे ही कुछ इन्फॉर्मेशन आता है इसके रिगार्डिंग आपको वीडियो बना करके हमारे इस चैनल के थ्रू बता दिया जाएगा, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में।